ओशो के बचपन और उनकी टीनेज जिन्दगी को समझने के लिए वेद और आनंद जयेश जबलपूर पहुँच चुके थे, जो ओशो का हूम टाउन था. आनंद जयेश, ओशो ने एक बार लॉस्ट चाइल्ड हुड की बात कही थी. हम उनका बचपन देखें, उससे पहले क्या आप मुझे लॉस्ट चाइल्ड हुड कॉनसेप्ट ओशो की नजरिये से समझा सकते हैं? वेद ओशो कहते थे कि जैसे जैसे हम बड़े होते जाते हैं, अपने बचपन को पीछे छोड़ जाते हैं. हम अपनी मासूमित और अपनी वो मासूम आखें पीछे छोड़ देते हैं, जो दुनिया को लेकर आश्चरिय महसूस करती थी, जो दुनिया की हर एक चीज़ को बहुत उत्साह के साथ देखना पसंद करती थी. ऐसी आखें जिन्हें कुछ नहीं पता होता था, जिनके पास कुछ नहीं होता था, लेकिन फिर भी वो खुद को दुनिया की सबसे उँचाई पर महसूस करती थी, और उसे ही हम बचपन कहते हैं. जिन्दगी की एक ऐसी स्टेज जहाँ पर कोई टैंशन नहीं होती, चिन्ता नहीं होती, होती है तो सिर्फ क्यूरियोसिटी और सवार. ओशो का कहना था कि हमें अपने उस खोए हुए बचपन को सबसे पहले ढूणना होगा. 11 दिसंबर 1931 को ओशो का जन्म जबलपूर के कुछ वाड़ा गाउं में हुआ था, जो रायसेन डिस्ट्रिक्ट के अंदर आता है. ओशो के दस और भाई बेहन थे, और इनके बचपन का नाम चंदर मोहन जैन था, पर इने घर में प्यार से रजनीश कहकर पकारा जाता था. और ओशो को अपना ये रजनीश नाम बेहत प्यारा था. इसलिए बाद में उन्होंने आचारी रजनीश का टाइटल भी लिया. ओशो बताते हैं कि वो बच्पन से ही सवाल पूछने और लॉजिक ढूनने में माहिर थे, बलकि वो आम बच्चों की तरह बहुत ज्यादा शरारती भी थे. चलिए आपको ओशो के बच्पन से जुड़ी एक कहानी सुनाते हैं. ओशो के गाओं में एक संथ हुआ करते थे जो अकसर बैठकर अध्यात्म, भूत प्रेद और आत्मा इन सब की बातें करते. उनकी बातें ओशो को कुछ खास समझ नहीं आती थी. ओशो के घर के पीछे एक नीम का बड़ा सा जाड़ हुआ करता था. और उसके सामने से सड़क निकलती थी. उसी सड़क से रात को वो संथ अपने आश्रम की तरफ जाया करते थे. ओशो ने एक बार सोचा कि देखा जाए संथ जी वाकई में भूत, प्रेद, आत्मा इन सभी चीजों से डरते हैं या सिर्फ लेक्चर देते हैं. ओशो ने तै क पेड़ पर चड़कर बैठ कैं. रात गहरी थी, अंधेरा जाया हुआ था. वो संथ नीम के पेड़ के नीचे से गुजरे, ओशो ने डरम बजाना शुरू कर दिया. इसे देखकर वो संथ कुछ मंतर बोलने लगे, इधर उधर घूमने लगे. जितना वो संथ पेड़ की त ही सवाल पूछा, कौन हो तुम? ओशो ने फिर से डरम बजाया. उन्होंने फिर से पूछा, जो भी हो भाग जाओ. ओशो ने फिर से डरम बजाया. अंधेरा इतना घना था कि उन्हें पेड़ की उपर कौन है, कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था. अब ओशो ने वो डर प्रम और छड़ी जोर से उनकी तरफ भेंकी, तो वो दोड़ कर भागने लगे. संत के भागने पर उनका पैर फिसल गया और उनकी छड़ी गिर गई. संत की लालटैन भी जमीन पर गिर गई. जैसे ही वो संत जमीन पर गिरे, ओशो ने पेड़ से छलांग लगा दी और उन के उपर बैठ गए. अंधेरे में ओशो का चेहरा उन सभी को नहीं समझाया. उन्हें कोई भूत या प्रेद समझकर संत और उनके शिश्य वहां से भाग गए. दूसरे दिन सुभा पूरे गाउं में ये खबर पहल गई कि उस नीम के जाड़ में वाकई कोई भूत रहता है और संत ने उसे डरा कर भगा दिया है. अब जब भी वो संत ओशो के घर प्रवचन देने आया करते ओशो बार बार उन से लाल टेन और चड़ी के बारे में पूछते. एक तरीके से ये ओशो का संत को चड़ाने का तरीका था. इस से वो संत परिशान हो गए और फिर उन्हो के घर आना बंद कर दिया. इस कहानी का सीधा सा मतलब है कि ओशो बिना वजय की बातें, बिना लॉजिक की बातें बरदाश्त नहीं कर सकते और इसलिए उन्होंने ये सब कुछ किया. आखिरकार उस संत ने ओशो के घर आना छोड़ दिया. वेद आनन्द जैश से ओशो के बचपन की इस तरह की कहानिया सुनता हुआ, जबलपुर की गलियों में घूम रहा था. चलते हुए वेद के मन में खयाल आया. एक बात बताईए, क्या ओशो को गांधी जी पर भरुसा था? आनन्द जैश वेद का सवाल सुनकर हस पड़े. उन्होंने पूछा, अचानक ओशो की बात करते करते, तुम गांधी पर कहां पहुँच गए? वेद ने भी इस बात पर मुस्कुराते हुए जवाब दिया. इंटरनेट पर ये दोनों बहुत ही ज़्यादा कॉंट्रवर्सी से घरे हुए हैं, बस मन में ख्याल आया तो पूछ लिया. वेद की इस बात पर आनन्द जैश वेद को ओशो के बचपन का एक किस्सा बताने लगे, जो गांधी जी से जुड़ा हुआ था. बात 1940 की है, दस साल का एक लड़का चंद्रमोहन जैन स्टेशन पर खड़ा कई घंटों से महात्मा गांधी का इंतजार कर रहा था. ट्रेन करीब दस घंटे लेट पहुची, लेकिन वो दस साल का लड़का था जो अपनी जगा से हिला तक नहीं. उसने ठान ली थी कि वो आज गांधी जी से मुलाकात करके रहेगा. जब ट्रेन स्टेशन पर पहुची और महात्मा गांधी उत्रे, तो स्टेशन मास्टर खुद उस बच्चे को लेकर गांधी जी और कस्तूरबा के पास गए. महात्मा गांधी को भी शायद वो छोटा सा बच्चा बहुत अच्छा लगा. उन्होंने चंदर मोहन से पूछा, तुम्हारी जेब में क्या है? उस बच्चे ने कहा, तीन रुपए, जो मेरी दादी ने दिये हैं. गांधी जी ने मुस्कुराते हुए उस बच्चे से का, तो ठीक है, इसे दान कर दो. बच्चा हिम्मती था, उसने पलट कर जवाब दिया, हिम्मत है तो ले लो. पर पहले ये बताओ कि दान देना क्यों है? गांधी जी ने उस बच्चे को बताया कि इस पैसे से गरीबों की मदद की जाएगी. बच्चे ने तीन रुपए दान के बकसे में डाले और एक पल का भी समय नहीं कमाया. और वो उस बकसे को गांधी जी के हाथों से चीन कर भागने लगा. गांधी जी कुछ समझ पाते हैं उससे पहले ही लड़का थोड़ी दूरी पर जाकर रुख गया. गांधी जी ने कहा ये क्या कर रहे हो? बच्चे ने कहा कि जब ये पैसे गरीब के लिए हैं तो मेरे गाउं में बहुत से गरीब हैं. मैं उन्हें ले जाकर इन्हें दे देता हूँ. बच्चे के मुँझ से ये सुनते ही कस्तूरबा गांधी खिल खिला कर हस पड़ी. उन्होंने कहा आज गांधी जी को पहली बार उनकी टक्कर का कोई जवाब देने वाला मिला है. कस्तूरबा ने मजाक मजाक में बच्चे से कहा ले जाओ बेटा, ये पूरे ले जाओ, ये बक्सा अब मुझे अपनी सौथन लगने लगा है. कस्तूरबा के ऐसा कहने पर चंदर मोहन जैन ने वो बक्सा वहीं छोड़ दिया और स्टेशन से भाग गया.